नमस्कार दोस्तों तो आज हम फ्रांसीसी क्रांति यानी French Revolution के बारे में पढ़ेंगे। तो इस टॉपिक को मैंने तीन भागों में बांटा है। इस वीडियो में हम पहले भाग यानी खंड एक का अध्ययन करेंगे। तो इस वीडियो में हम मेनली दो चीज़ों पर फोकस करेंगे। पहला, फ्रांसीसी समाज यानी 1800 से पहले फ्रांस का समाज कैसा था, वहाँ का राजा कैसे राज करता था, क्या व्यवस्था थी और किन कारणों की वजह से क्रांति की बात उठी। क्रांति और दूसरा, क्रांति की शुरुआत कैसे हुई, किन कारणों की वजह से वहाँ के लोग अपनी आवाज़ उठाने पर मजबूर हुए। तो पहला टॉपिक फ्रांसीसी समाज। सन सत्रह सौ नवासी यानी 1789 में क्रांति की शुरुआत हुई। तो इससे पहले वहाँ का समाज कैसा था, यह हम इस टॉपिक में जानेंगे। तो सन सत्रह सौ चौहत्तर यानी 1774 में बर्बन राजवंश के लुइस सोलह, Louis XVI फ्रांस के राजा बनते हैं। ये है उनकी पत्नी मैरी एंटोनेट और उनका महल वर्सलीस में। जब वह गद्दी पर बैठे तब फ्रांस पर बहुत कर्जा था। राजा लुइस ने अपने कार्यकाल में तेरह अमेरिकी कॉलोनीज, जो कि आप यहाँ इस मैप पे देख सकते हैं, उनको ब्रिटिश यानी अंग्रेज़ों से आज़ादी दिलाई थी। इन सभी युद्ध में बहुत पैसा खर्च होता था। लगभग सौ साल बाद 1886 में फ्रांस ने स्टैचू ऑफ liberty अमेरिका को प्रस्तुत किया था। यह उस समय की फ्रांस की करेंसी है, लिवरे। तो french समाज में तीन वर्ग थे, यानी तीन एस्टेट्स, प्रथम, द्वितीय, तृतीय। पहले यानी प्रथम एस्टेट में पादरी वर्ग आता था, जो चर्च से रिलेटेड लोग होते हैं। उस समय चर्च के पास बहुत पावर होती थी। फिर दूसरे एस्टेट में कुलीन वर्ग यानी राजवंश के लोग, राजा के रिलेटिव और बहुत ऊंचे पद वाले लोग आते थे। अब तीसरे वर्ग में आम लोग यानी किसान, व्यापारी, मजदूर, सैनिक इत्यादि। तो अगर आप इस चित्र को देखें तो आप देख सकते हैं कि किस प्रकार पहले और दूसरे वर्ग के लोग तीसरे वर्ग के एक किसान पर बैठे हुए हैं। यह चित्र दर्शाता है कि किस प्रकार तीसरे वर्ग के लोग सारा काम करते थे और पहले और दूसरे वर्ग के लोग उनसे कर्जा वसूलते थे और आराम की ज़िंदगी जीते थे। सिर्फ तीसरे एस्टेट को ही टैक्स भरना होता था।
इसमें दो टैक्स होते थे, टाइड जो टैक्स वह चर्च को देते थे और टाइल जो वह टैक्स राज्य को देते थे। इसके अलावा दूसरे वर्ग के पास फ्यूडल प्रिविलेजेस यानी वह अधिकार होते थे कि वह तीसरे वर्ग को कोई भी काम दे सकते हैं और तीसरे वर्ग को उनके आदेश अनुसार वह काम करना होता था। उस समय तीसरे एस्टेट के अंदर ही एक नए वर्ग ने जन्म लिया, मध्य वर्ग, Middle Class. इनमें अमीर व्यापारी, निर्माता, मैन्युफैक्चरर, प्रशासनिक सेवा के लोग, एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिशियल्स और वकील इत्यादि थे। यह बहुत ही शिक्षित होते थे और इनकी समाज में एक अलग सी छवि बन गई थी। इनका मानना था कि जन्म से विशेष अधिकार नहीं होने चाहिए, बल्कि योग्यता के अनुसार अधिकार मिलने चाहिए। तो उस समय दो किताबों ने फ्रांस के समाज को बहुत प्रभावित किया। पहला, जॉन लॉक की the two treatises of government, जो कि राजा की देवी और निरंकुश अधिकारों का खंडन करती है, और दूसरा रूसों की the spirit of the laws, जो कि विधायकी यानी लेजिस्लेटिव, कार्यपालिका यानी एग्जीक्यूटिव और न्यायपालिका यानी जुडिशरी के बीच में सत्ता के विभाजन के बारे में बात करती है। तो अब दूसरा भाग यानी क्रांति की शुरुआत। तो जैसा कि आपने देखा कि किस प्रकार युद्ध में बहुत पैसा खर्च होता था और पहले दो वर्ग कैसे ऐशो आराम की ज़िंदगी जीते थे और तीसरे वर्ग को सारा काम करना पड़ता था और सारी कठिनाइयों को भी झेलना पड़ता था। सरकार ने जो युद्ध के लिए कर्जा लिया था उसको चुकाने के लिए उन्होंने टैक्स बढ़ाने का एक प्रस्ताव प्रस्तुत किया। उस समय टैक्स बढ़ाने के लिए वह प्रस्ताव Estates General से पास होना ज़रूरी था। Estates General एक सभा थी जिसमें तीनों वर्गों यानी एस्टेट्स के लोग आते थे और किसी भी प्रस्ताव पर अपना विचार देते थे और वोट करते थे। सभी एस्टेट के पास एक वोट होता था। तीसरे एस्टेट से 600 लोग आते थे और पहले दो एस्टेट से 300-300 लोग आते थे, परंतु वोट सभी एस्टेट के पास एक ही होता था, यानी टोटल तीन ही वोट होते थे। एक वोट पहला एस्टेट के पास, एक वोट दूसरा और एक वोट तीसरा एस्टेट के पास। हमेशा से पहले और दूसरे एस्टेट के लोग अपनी मनमानी करते थे। जैसा कि आप जानते हैं, सिर्फ टैक्स सिर्फ तीसरे एस्टेट के लोगों को भरना होता था, तो पहले और दूसरे वर्ग के लोग कितना मर्जी भी टैक्स बढ़ा सकते थे। इसको रोकने के लिए तीसरे वर्ग के, तीसरे एस्टेट के लोगों ने अपनी मांग रखी कि सभी व्यक्ति को एक वोट मिलना चाहिए, यानी 600 लोग आते थे Estates General में तीसरे वर्ग से, तो 600 वोट होने चाहिए। इसी प्रकार 300 लोग पहले और 300 लोग दूसरे वर्ग से आते थे Estates General में तो 300 300 वोट होने चाहिए। परंतु इस मांग को खारिज कर दिया गया। तो तीसरे वर्ग के लोगों ने नाराज़ होकर Estates General का बहिष्कार कर दिया और वह एक वर्सलीस के टेनिस कोर्ट में जाकर एकत्र हो गए और नेशनल असेंबली की स्थापना करी और एक संविधान की रचना करना शुरू किया। मीराबाऊ और अबे सीएस ने उनका नेतृत्व किया। जब संविधान का निर्माण हो रहा था तो बाकी पूरे फ्रांस में आंदोलन हो रहे थे। ज़्यादा ठंड होने के कारण फसल की उत्पादन अच्छा नहीं हुआ, जिसकी वजह से खाने की कमी पड़ गई थी। गुस्से से भरी जनता ने प्रदर्शन किया और बाकी दोनों एस्टेट्स के खिलाफ आवाज़ उठाई। इसी बीच एक अफवाह फैल गई कि राजा ने अपने सिपाहियों को सभी प्रदर्शनकारियों पर गोली चलाने का ऑर्डर दे दिया है। तो इसी डर से जनता ने हथियार ढूँढने के लिए bastille किले पर हमला कर दिया। यह हमला 14 जुलाई सत्रह सौ नवासी सेवनटीन एटी नाइन में हुआ और वह इसके अंदर घुसकर सभी कैदियों को बलि कर दिया और इस किले को गिरा दिया। पूरे देश में हो रहे दंगों से डरकर राजा लुइस ने तीसरे एस्टेट्स की मांगें स्वीकार करी। नेशनल असेंबली ने जो संविधान बनाया उसको भी स्वीकार किया। इस प्रकार फ्रांस एक संवैधानिक राजतंत्र बना। राजा तथा चर्च के अधिकारों को कम किया गया। जीवन के अधिकार, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता और कानूनी बराबरी के जैसे अधिकारों को स्थापित किया गया। इस पहले खंड में हमने french समाज के बारे में जाना और देखा कि किस प्रकार french एक राजतंत्र यानी monarchy से संवैधानिक राजतंत्र यानी कॉन्स्टिट्यूशनल monarchy में परिवर्तित हुआ। अगले खंड में हम सीखेंगे कि फ्रांस कैसे एक गणतंत्र बनता है यानी republic, और इस क्रांति में महिलाओं का क्या योगदान था। तो धन्यवाद दोस्तों, अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो नीचे लाइक बटन दबाइए और हमारे YouTube channel O L I dot I I T B को सब्सक्राइब कीजिए।